धारा 370 हटने के बाद जिस तरीके से भारत एक तरफ खुश नजर आ रहा है, वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान की जो हालत है वो बेहद ज़्यादा खराब हो चुकी है। इसी को लेकर ज़्यादा बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद है विधायक राजकुमार ठुकराल। सवाल सीधा है, देखा जाए जब हम धारा 370 की बात करते हैं, ऐसे में जहां कश्मीर और जब हम जम्मू का जिक्र करते हैं तो देश में एक अलग ही लहर आ रखी है। वहीं अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो कहीं ना कहीं खटास आ चुका है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। चीन जहां पाकिस्तान का सपोर्ट कर रहा है, वहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई देश भारत का सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। फिलहाल मैं बात करूंगी व्यापारिक दृष्टि से, टमाटर के दाम भी 300 के पार हो चुके हैं पाकिस्तान में।
देखिए, पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय मानचित्र पर अलग थलग पड़ गया है। पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था बिल्कुल चौपट हो गई है। पिछले दिनों अपनी सैलरी देने के लिए उनको खच्चरों को बेचना पड़ा। आज पाकिस्तान में जैसे टमाटर तीन सौ रुपये किलो हो गया है और उनका जो खजूर और अन्य पदार्थ हैं वो सब ट्रकों के ट्रक वहां पर खड़े हैं। जब वो भारत से आर्थिक संबंध समाप्त करेगा, समझौता एक्सप्रेस को समाप्त करेगा, बंद करेगा, तो निश्चित रूप से उसकी अर्थव्यवस्था चौपट होगी। उसको बहुत कुछ लाभ भारत की ओर से पहुंचता था, लेकिन आज वो अपने क्रियाकलापों के चलते बिल्कुल नेस्तनाबूद हो चुका है। हमारे राजनयिक को अपने देश से बाहर निकालना और सारे राजनयिक संबंध खत्म खराब करना, ये पहल पाकिस्तान की ओर से हुई है। हिंदुस्तान तो चाहता था ये संबंध चलते रहें, लेकिन पाकिस्तान अपनी मर्यादा में रहे, लेकिन पाकिस्तान बाज आने वाला नहीं है और पाकिस्तान अपने क्रियाकलापों से आज बिल्कुल नष्ट हो चुका है और एक दिन ऐसा आएगा इनके पास खाने के लिए नहीं बचेगा।
चलिए, आप अपना एग्रेशन दिखाते नजर आ रहे हैं। आखिरी सवाल जरूर यहाँ पे कहना चाहेंगे कि देखा जा रहा है कि अध्यक्ष पद को लेकर आज लगातार मीटिंग का दौर जारी है। आपको क्या लगता है कि इस मीटिंग को लेकर अगर हम बात करें तो बहुत दिन से इस तरीके की मीटिंग चल रही है और अध्यक्ष के चुनावों को लेकर मोहर अभी तक नहीं लगी, क्या लगता है आज की स्थिति कितनी बेहतर होगी?
देखिए, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। Congress कभी इस हिंदुस्तान पर राज करती थी और राजनीतिक आंदोलन से लेकर आज तक Congress राज करती आई है और आज बहुत दुर्भाग्य पिछले दो महीने से वो अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष का चयन नहीं कर पा रहे। और आज तो और स्थिति हास्यास्पद हो गई कि पांच समूह बनाए गए हैं जो हिंदुस्तान के विभिन्न बड़े नेताओं से चर्चा वार्ता करेंगे, उसके बाद इनका राष्ट्रीय अध्यक्ष बनेगा। आज राष्ट्रीय अध्यक्ष चुनने की स्थिति में ये लोग नहीं है। अपनी जो कमेटी है, जो सीनियर कमेटी है, उस पर भी इनको विश्वास नहीं, जो कोर कमेटी है उस पर विश्वास नहीं, और आज ये लोग राष्ट्रीय अध्यक्ष को चुनने के लिए फिर से निकल पड़े हैं और नेताओं से पूछताछ करेंगे। ये वास्तव में किसी भी राजनीतिक दल के लिए एक आत्महत्या से बढ़ के कदम नहीं हो सकता।
शुक्रिया सर, R9 TV से खास बात करने के लिए। कैमरा पर्सन केसर के साथ मैं भावना, R9 TV Delhi.